Welcome to Math's Lemma. इस वीडियो में हम लोग algebra के एक क्वेश्चन को बनाते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। इस तरीके के क्वेश्चन आपको हर एक एग्जाम में दिखेगा। क्वेश्चन में कह रहा है if A plus B is equal to five, A B is equal to four, तो आपको वैल्यू निकालना है A cube plus B cube minus four का। ठीक है, ऑप्शन में दिया होगा sixty five, sixty three, sixty one, eighty one. ठीक है, हम लोग बनाते हैं। देखिए A plus B is equal to five दिया हुआ है, ठीक है, और ए बी आपका दिया हुआ है फोर। ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, ए प्लस बी आपका लेफ्ट हैंड साइड को क्यूब कर दीजिए। तो आप लिख सकते हो ए प्लस बी का whole cube is equal to five का भी आपको क्यूब करना होगा, तो आप लिख सकते हो फाइव का होल क्यूब। हमने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, ए प्लस बी का होल क्यूब का क्या फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है A cube plus B cube plus three A B और इंटू ए प्लस बी। ठीक है, राइट हैंड साइड में फाइव का क्यूब क्या होगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अभी देखिए आपको वैल्यू किसका निकालना है, A cube plus B cube minus four का। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग देखते हैं कि हमें जब आप इसको छोड़ के बाकी टर्म्स में आप वैल्यू पुटअप करते हो तो आपका क्या आ जाएगा, आपका आ जाएगा A cube plus B cube plus three और ए बी है, ए बी गिवन है फोर, तो आप कर दीजिए four into four. A plus B, A plus B का फाइव वैल्यू दिया हुआ तो आप उसके जगह ये पुटअप कर दीजिए equal to one twenty five. ठीक है, अभी देखिए यहाँ से आपको एक A cube plus B cube का वैल्यू पता चल जाएगा, तो आप लिख दीजिए A cube plus B cube, तो ये इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये इधर प्लस में है तो इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो one twenty five minus five four जा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, तो ये माइनस सिक्सटी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से A cube plus B cube is equal to क्या हो जाएगा, one twenty five minus sixty, sixty five. लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है A cube plus B cube minus four, तो आपका क्या आ जाएगा, A cube plus B cube का वैल्यू है उसमें माइनस फोर करना है, तो आपका आ जाएगा sixty five minus four and your answer will be sixty one. तो हमारा ऑप्शन सी जो है that will be the right option. Thank you so much. Please share it with your friend and please subscribe to my channel. Thank you. Good day.